नरेंद्र मोदी ने कर्नाटक की Rajiv Gandhi university of health science के सिल्वर जुबली कार्यक्रम को संबोधित किया। इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि दूसरे विश्व युद्ध के बाद आज सबसे बड़ा संकट आया है। जैसे विश्व युद्ध के बाद दुनिया बदल गई, वैसे ही कोरोना के बाद दुनिया पूरी तरह से बदल जाएगी। पीएम ने कहा कि पहले वैश्वीकरण को लेकर आर्थिक मसले पर चर्चा होती थी, लेकिन अब मानवता के आधार पर चर्चा करना जरूरी है। स्वास्थ्य के मामले में भारत पिछले छह साल से बड़े फैसले लेने में कामयाब रहा है। हम चार पिलर पर काम कर रहे हैं। अपने संबोधन में पीएम ने कहा कि आज आयुष्मान भारत की वजह से देश में एक करोड़ से अधिक लोगों को राहत पहुंची है और उनका मुफ्त में इलाज हुआ है। हमारा लक्ष्य है कि देश में वैश्विक लेवल की मेडिकल सुविधाएं शुरू की जाएं। इसके अलावा हर जिले में मेडिकल कॉलेज की स्थापना करने का लक्ष्य भी रखा गया है।